और लागे रसुल्ह समय को पूरान और हदीषों की तालीमात अगर हम देखें यह फरमाया सूरह तो पासो नम्र नो आयत नम्रसाट में फरमाया कि सत्का और फित्रा देने की तालीम दी कि उनको सत्का फित्रा दो बल्कि छुपा कर दो, यह भी कुरान के अंदर काल गया है, ताकि सामने वाले को बेज़जेती मेसूस ना हो। इसी तरह सूरह इसरा की आयत नमर 23 में फरमाया, कि अपने माबाप के साथ में उसने सलुक करो, ये भी तुमारे साथ ने किये। यानि कुछी की चीज़ को छोड़ा नहीं कि सवाप से खानी हो, वो तुमारे साथ ने किये। सही तिर्वीजी की रिवायत है, अदीश नमर 1194, कि पडोसी के साथ में अच्छा सलुक करो, जो नहीं करता, तो उसके लिए लानत भी क्यों था है, कि वो जहन्नमी है, तो पडोसी के साथ मामलात के लिए जन्नत और जहन्नम के वाईदे सुना है, इतना जो अखलाक को अल् पूचक गाए कि भेदरिन इसलाम क्या है, तो अल्ला की रिवायत है कि बूको को खाना खिलाओ, तो सलाम काम करो, यानि खिलाने की तरगी भी इतनी दिलाए गई, सभी बुखारी के रिवायत है, अदीश नमर 2622, कि लोगों को अच्छा सलूक करो, और कई रिवायत है कि सा अदिली दोस्त है, ये तालिमात हमको मिली, सभी तिर्मेजी की रिवायत है, अदीश नमर 1833, कि कुछ नहीं, तो लोगों को मुस्करा कर देखो, तुमारे पास कुछ नहीं है, देने को कुछ है, ना खिलाने को कुछ है, तो ठीक मुस्करा कर देखो, वो भी सत्का है, वो यही तमाम फितनों की फसाद की जड़े गुसा तो इसको हराम करार दिया कि गुसा को pretend ना करे तो यह इसमें बताए गया तो जिहाद और फसाद फितना इसमें सब में फर्क है लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है कि नो मुसलमास समझते हैं जिहाद को उससे बढ़ा कर ले रहे हैं फितना अलग चीज़े फसाद अलग चीज़े लेकिन ये तालीमात हम नहीं पहुचाते हैं बताते हैं नहीं कि असल क्या है ये पूरी जिंदगी जो आपने की इस शोशल निजाम को कायम करने की ये चुआ चूट को इस मूच नीच को खतम करने की ये जद्व जहद असल जिहाद ये कि जिहाद उन्होंने किया है तो ये जिहाद उन्होंने किया इसी तरह जो है अल्लाग रसुले ले सलम ने जबर्जस्ति धर्म बदलने को मैना फरमाया तुर्य बकरा की आयत नंबर 256 में फरमाया कि जबर्जस्ति कोई दीन के अंदर कोई जबर्जस्ति नहीं कोई किसी का धर्म जबर्जस्ति बदला ही नहीं सकता जो आज लोग इल्जाम लगाते जबकि ऐसी तालिमात थी जिसकी वज़े से लोगों ने खुद को इसलाम को कबूल किया कोई जबर्जस्ति से नहीं हुआ ही जब कि ये तो मनाए खुद कुरान के अंदर कि जबर्जस्ति किसी को धर्म परिवर्टन कराए जाए इसी तरह जहे अल्लाग रसे लिए ने फरमाया सभी मुसलिम की रिवायते अदिस नंबर 2577 कि जुल्म सेना जुल्म करना और जुल्म सेना दोनों हराम यहनि जुल्म करना भी हराम है और जुल्म को सेना भी हराम उसका तुम मकावला करो क्योंकि आज अगर तुम से जाओगे तो इसकी ताकत बढ़ेगी दुनिया भर में नारा लगाए जाए, सफाई, सफाई, सफाई तो वो जरूर ही, अल्लाग रिखना सलम्म ने तो सही मुस्लिम की रिवायत है, अधीस नंबर 223 कि पाकी आदा इमान ने इतनी सफाई का इतना बड़ा मेसेज दिया कि हमारे इमान का हिस्सा बना दिया, यकीन का हिस्सा, विश्वास का, हमारे फेद का हिस्सा बना दिया कि पाकी आदा इमान है, तो तुमको सफाई रखना है, यानि खुद की भी सफाई रखना है अपने आपको और अंदर से भी पाक रखो और असल पाक रखना अंदर से पाक रखना है कि अंदर अगर तुम्हारे उपर से साफ हो महारा महला साफ हो तुम्हारी सीटियां साफ हो तुम्हारा देश साफ हो लेकिन तुम्हारे मन के अंदर जो कीना भरा हुआ है जो नफरत भरी हूँ असल सफाई तो वो है और वो सफाई उन्होंने सिकलाए कि अंदर नफरत अंदर ना रखो हसद जलन किसे के लिए ना रखो तो वो तालिमात जो अल्ला कि रसुल ने दी और परियावन के लिए सभी बुखारी की रिवायत अदिस नमबर 2320 के पेड़ लगाने का हुक्म दिया और यहां तक फर्माए कि तुमको अगर मालूम होगे कल कयामत आने वाली है तो भी आज पेड़ लगा इतना बड़ा कौन गो ग्रीन का स्लोगन दे सकता है अल्ला कि रसुल ने दिया तो भी पेड़ लगा और यह उदारोपन जो हमारे यहां परियावन दिवस्पो बनाए जाता है तो इतनी बड़ी तालिमात अल्ला की इस तरह आप पेड़ के नीचे पेशाप करने से मना किया गंदगी करने से मना किया उसमें गिलादत फेलाने से मना किया बलकि उसके लानत की है जो उसके पेड़ों के नीचे छाएदार पेड़ों के नीचे तुम गंदगी फेलाओ क्यों कि उसके अंदर मुसाफिर रुकते हैं उसके अंदर जानवर बेटते हैं अच्छाय गर्मी होती जाता तो उसके निचे गंदगी ना करो और इसी तरह अल्ला कि रसुल से लिए से कुरान में भी अल्ला ने फरमाया कि सारी जो समाजी बुराईया हैं इनको खात्मा करने के लिए अल्ला कि रसुल समय इंप्लीमेंट करके बताया कि ये सब चीजे हराम है जिना को हराम करार दिया और क्योंकि इसके लिए हम देखते हैं कि वो कोशिश तो करते हैं सरकार भी ये कोशिश करते हैं इस आप जुमा नहीं खेले उसके लिए कानून बनाते कि इसको जो है उठा के बंद कर दिया जाए लेकिन उसके बाद मैं शराब ना पिया इसके लिए बेन तो कर दिया जाता है लेकिन बेन सराब तुमने कर दिया लेकिन एरोटाइजमेंट टीवी पर जारी देता है अब वो उसका नाम दूसरा होता है लेकिन देखने वाला समझ जाता है कि मेरा ब्रांड आगया है नया तो उस पर तो एड चल रहे हैं दूसरे मुक्तलिफ नाम से चल रहे हैं उस पर ध्यान नहीं दिया जा तो फिर वो केसे समाज में सुधार आएगा एक तरफ आप इधर बेन करें और उधर से आपने खुले छोड़ दिये दरवाजे उसके पब्ली सिटी के तो अल्लाग रहे हैं पूरा जो हराम करा दिया कि उसको पीना उसको बेचना उसको खरीदना उसको उठाने वाला उसको बनाने वाला जो इस नियत से भी अगर अंगुर उगाता है फुरूट उगाता है कि इसकी शराब बनीगे तो वो भी हराम करा दिया उसी में शामिल है जैनि पीने वाले के अंदर बेचने वाले के अंदर शामिल जो इसलिए भी बनाता है आस तक में पर शराब नहीं नहीं की तो ये आलागी रसुल लेना और देना दोनों को अराम करा लिया जोगी एफी शोचल निजाम को खराब करता है तो अलागी रसुत लेना देना ये अराम करा दिया। उपराबर है औरर आलगी बराबर है और गरीब होग हक मारे तो उसको जेन्दमी करार दिया गरीब होग अजयता है तो आदमी जेन्दमी है तो ये अक दर्स में मुम्किनी नहीं है कि हम अल्ला के रसुल एक मुसलमान लग भी जाये तो उनकी सीरत को बयान नहीं कर सकता, जो काम उन्होंने 23 साल के अंदर किया, तो 23 साल लगा कि उनके पूरी जिंदगी को बयान नहीं कर सकता इतना उन्होंने काम करके दिया है तो ये उन्होंने किया तो ये चंद बातें जो हम उसके अंदर देखी कि अल्लाग रसुल ने क्या किया तो इतनी उन्होंने किया बद जरूत की इस बात किये कि हम इन बातों को जाने और यही पोचाए कि यही तो समाज की जरूत है वो यही तो चाहते है सबी लोग यह चाहते हैं कि समाज के अंदर निदाम हो तो वही तालिमात उन्होंने दी हैं और अल्ला की रसुलास सलम पर तनकीत तो की गई लोग करते भी हैं अब पिछले 30 सालों के अंदर तकरीबन उनके खिलाब 20 फिल्में और 600 किताबे लिखी गई लेकिन यह कि मुसल्मानों ने उससे लाखों किताब और 1000 से जादा लिखी है उनकी सीरों तो के उपर मुसल्मान भी लिखते हैं और उन्होंने भी लिखी है तो आज यह है कि हमको बोलना है और सूशल मीडिया का सभी इस्तिमाल करना है मीडिया तो हम देखते हैं कि कौन मुसल्मान है और हम किसको क्या रोकें भाई, आप क्या देख रहें, क्या नहीं कर रहें लेकिन कम से कम कुछ काम तो अल्लाग रसुलेसलब्ब के लिए, इसलाम के लिए, दीन के लिए तो कुछ काम करें हम चला रहे हैं, वाटसअप देखे तो दिन में चार घंटे उसके अंदर जा रहे हैं, फेस्बुक के अंदर जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पर इन चीजों को पोचाना, क्योंकि वो तो फिर आपको मालूम है और आपने नहीं पोचाया, तो इसके जरी भी आपको पोचाना जर हैं, तो हमको हर आदमी को चाहिए, कि वो प्रस्ना खुद चानता है, इसको आप सिखाने की जुरत नहीं, सोचल मीडिया क्या है, तो वो चाहिए कि वो अपने, जिसका इलम है इतना है, नहीं तो पूछे, और उसके लिए वो ये जो तालिमात है अल्ला के रसुल सलम की, ज झालिम, सके रसूआ झालिमात वाहिए, धनितों म capitalize है जिएक रस्चे लिए झाल नहीं, से Mhm, पूछे ये वो सके दानी के है, जिसका इतना है, एसकी के जो आदू है जिसका भी जितते 시간 झालिए, वो सकस् democracy चलितेầy, जिन范ते हैं धनी क्या दो हैंदी आदी साये हैं, जिसक